Hello everyone, welcome to electrical department. आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे IOCL अप्रेंटिसशिप की जो वैकेंसी आई है उसमें एग्ज़ाम पैटर्न, सिलेक्शन प्रोसेस और सिलेबस क्या होगा, इसके बारे में डिटेल में आपको बताएंगे। और वीडियो के अंत में आपको बताएंगे कि इसका पीडीएफ आप कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। साथ ही नोट्स भी आपको TELEGRAM पर प्रोवाइड कर देंगे, जो कि IOCL के अप्रेंटिसशिप की तैयारी में आपके लिए हेल्पफुल होगा। तो चलिए वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं इसका सिलेक्शन प्रोसेस किस बेस पर रखा गया है। यहाँ पर आपको पहले ही बता दें, अभी जो IOCL में वैकेंसी आई है 1600 प्लस वैकेंसी आई है, उसके लिए जो सिलेबस है वो और एग्जाम पैटर्न है थोड़ा सा चेंज हुआ है। ठीक है, पहले वाला जो पैटर्न था वो थोड़ा सा अलग था और आपका जो पैटर्न है वो अलग है। तो आप लोग वीडियो को ध्यान से देखिए, तभी आपको समझ में आएगा कि एक्चुअल में इसका सिलेबस क्या है, एग्जाम पैटर्न क्या है और सिलेक्शन प्रोसेस क्या है। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इसके सिलेक्शन प्रोसेस का, यानी कि फॉर्म को अप्लाई करने के बाद सिलेक्शन प्रोसेस किस बेस पर होगा। तो देखिए, इसमें जितनी भी वैकेंसीज निकाली गई हैं, चाहे वो ट्रेड अप्रेंटिस हो, टेक्नीशियन हो या फिर ग्रेजुएट हो, सिलेक्शन प्रोसेस सबके लिए सेम ही है। सबसे पहले इसमें आपका रिटन टेस्ट होगा। जो रिटन टेस्ट होगा आपका टू आवर का रिटन टेस्ट होगा। रिटन टेस्ट जो कंडक्ट कराया जाएगा वो एमसीक्यू बेस्ड होगा, यानी कि चार ऑप्शन होंगे, एक ऑप्शन उसमें से सही होगा। और जो भी कैंडिडेट इसको मतलब कि इसमें अगर आपको क्वालिफाई करना है तो आपको मिनिमम फोर्टी परसेंट मार्क लाना होगा, और जो एस सी, एस टी या पी डब्ल्यू डी के हैं तो उनको थर्टी फाइव परसेंट मार्क्स लाने होंगे, नहीं तो वो पहले ही डिस्क्वालीफाई, मतलब इस जो वैकेंसी निकाली गई है इसके लिए डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे। अब इसके बाद अगर आप इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई करते हैं, इसके बाद आपका होगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। ठीक है, तो जो भी कैंडिडेट मेरिट के मेरिट आएगा, मेरिट में जिनका नाम होगा उनको बुलाया जाएगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने के बाद आपका होता है इसमें प्री इंगेजमेंट मेडिकल फिटनेस। तो जो अप्रेंटिसशिप एक्ट है उसके तहत मेडिकल फिटनेस का कुछ स्टैंडर्ड रखा गया है, वो आप लोग इंटरनेट पर ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर देख सकते हैं कि मेडिकल फिटनेस में क्या क्या चीज़ें होता है। ठीक है, मेडिकल फिटनेस क्लियर करने के बाद आपको अप्रेंटिसशिप के लिए एंगेजमेंट, मतलब कि अप्रेंटिसशिप के लिए अपॉइंट कर लिया जाता है। इसके बाद आप कंपनी में अप्रेंटिसशिप करने लगेंगे। तो ये इसका फुल सिलेक्शन प्रोसेस है इसमें सेलेक्ट होने का। अब बात करते हैं इसमें एग्जाम पैटर्न क्या होने वाला है ट्रेड अप्रेंटिस से टेक्नीशियन अप्रेंटिस और ग्रेजुएट अप्रेंटिसशिप के लिए। देखिए, ट्रेड अप्रेंटिसशिप की बात कर लेते हैं और टेक्नीशियन अप्रेंटिसशिप के लिए जो आपका एग्जाम पैटर्न होगा वो बिल्कुल सेम ही होगा। ठीक है, ट्रेड अप्रेंटिसशिप यानी कि fitter, electrician, electronics mechanic, instrument mechanic, machinist और टेक्नीशियन अप्रेंटिस में mechanical, electrical, instrumentation, civil, electrical and electronics और केबल इलेक्ट्रॉनिक्स। इनमें जो आपका एग्जाम पैटर्न होगा इसमें से आपको बता दें हंड्रेड क्वेश्चन आपको एग्जाम में आएंगे और वह हंड्रेड क्वेश्चन कहाँ से होंगे, technical acumen in relevant discipline, यानी कि जिस भी ट्रेड या जिस भी ब्रांच से आप अप्लाई करेंगे उसके क्वेश्चन होंगे। उसके बाद general generic aptitude including quantitative aptitude यानी कि मैथ से क्वेश्चन होंगे। इसके बाद रीजनिंग एबिलिटीज़ के क्वेश्चन होंगे। इसके बाद बेसिक लैंग्वेज स्किल्स के क्वेश्चन होंगे। ठीक है, ये हो गया ट्रेड अप्रेंटिस और ट्रेड अप्रेंटिस और टेक्नीशियन अप्रेंटिसशिप के लिए। इसके बाद बात कर लेते हैं हम ग्रेजुएट अप्रेंटिसशिप के लिए, जो कि B A, B S C, B com, B B A वालों के लिए है।
तो इसमें हम बात कर लें जो आपको हंड्रेड क्वेश्चन देखने को मिलेंगे वो generic aptitude including quantitative aptitude यानी कि मैथ से क्वेश्चन होंगे। इसके बाद आपके क्वेश्चन होंगे रीजनिंग एबिलिटी से, इसके बाद बेसिक इंग्लिश लैंग्वेज स्किल से भी क्वेश्चंस होंगे। इसके बाद अब बात कर लेते हैं हम ट्रेड अप्रेंटिस में जो कुछ पोस्ट है डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए और रिटेल सेल्स एसोसिएट के लिए, उनका एग्जाम पैटर्न अलग है। उनके लिए केवल जेनरिक एप्टीट्यूड यानी कि केवल मैथ से क्वेश्चन होंगे। इसके बाद रीजनिंग एबिलिटी से और बेसिक इंग्लिश के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो ये हो गया आपका एग्जाम पैटर्न। एग्जाम पैटर्न आपको फिर से एक बार हम दिखा देते हैं। एग्जाम पैटर्न में आपके पास हंड्रेड क्वेश्चन आएंगे, हमने आपको टॉपिक बता दिया कहाँ कहाँ से आएंगे। हंड्रेड क्वेश्चन होंगे, हंड्रेड मार्क्स के होंगे। इसके लिए आपको एक सौ बीस मिनट का टाइम दिया जाएगा। निगेटिव मार्किंग इसमें नहीं होगा, ठीक है, इसमें कहीं भी निगेटिव मार्किंग के बारे में मेंशन नहीं किया गया है। अब सबसे इंपॉर्टेंट है, हमने आपको टॉपिक बता दिया, अब फुल सिलेबस क्या होगा इसका मतलब आप तैयारी कैसे करेंगे। तो देखिए जनरल एप्टीट्यूड में काफ़ी जो क्वेश्चन का लेवल होता है वो इजी टू मीडियम होता है, हार्ड लेवल के क्वेश्चन इसमें नहीं आते हैं क्योंकि अप्रेंटिसशिप की वैकेंसी है, ठीक है। जनरल एप्टीट्यूड से हम बात कर लेते हैं कौन कौन से टॉपिक से क्वेश्चन आएंगे। तो नंबर सिस्टम से आपको क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं, H C F and L C M से, एवरेज से, परसेंटेज के क्वेश्चन आ सकते हैं, प्रॉफिट एंड लॉस हो गया, रेशियो एंड प्रोपोर्शन हो गया, सिंपल एंड कंपाउंड इंटरेस्ट हो गया, time and distance, time and work, problem on ages मतलब एज से रिलेटेड जो क्वेश्चन होते हैं। इसके बाद पाइप एंड क्रिस्टल्स के क्वेश्चन हो सकते हैं, मिक्सचर एंड एलिगेशन से क्वेश्चन आ सकते हैं, प्रोबेबिलिटी से क्वेश्चन हो सकते हैं, permutation and combination, logarithm, boats and stream, square and cube roots, surds and index और मेंसुरेशन। ये टॉपिक है आपका जनरल एप्टीट्यूड के लिए। इन सभी टॉपिक से क्वेश्चंस आपको देखने को मिल सकते हैं। अब बात कर लेते हैं हम रीजनिंग एबिलिटीज़ के। तो रीजनिंग एबिलिटी की बात करें तो verbal and non verbal reasoning हो सकते हैं। लगभग जो आप किसी भी कंपटीशन एग्जाम की तैयारी करते हैं नॉन टेक में जो क्वेश्चंस आते हैं वही होंगे इसमें, ठीक है। अर्थमेटिक रीजनिंग हो गया, अल्फा न्यूमेरिक रीजनिंग हो गया, blood relation, data interpretation and analysis, data sufficiency, analytical reasoning, syllogism, decision making, visual reasoning, problem solving, classification, clocks and calendar. ये हो गया आपका रीजनिंग का टॉपिक। इस इन सभी टॉपिक से रीजनिंग के क्वेश्चन आ सकते हैं। अब बात करें हम बेसिक लैंग्वेज स्किल का, तो वोकाबुलरी से क्वेश्चन आ सकते हैं, एंटोनिम सिनोनिम के क्वेश्चन हो सकते हैं, आइटम्स एंड फ्रेसेस हो सकते हैं, reading comprehension, error detection correction, fill in the blanks, sentence rearrangement, word phrase replacement, subject verb agreement, preposition के क्वेश्चन हो सकते हैं, verbs, article, adjective, active and passive voice के क्वेश्चंस आपको देखने को मिल जाएंगे। अब बात कर लेते हैं डिसिप्लिन से, तो इलेक्ट्रिकल डिसिप्लिन से अगर आप अप्लाई कर रहे हैं तो एनालॉग एंड डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स के क्वेश्चन होंगे। कंट्रोल सिस्टम से क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं, electronic, electromagnetic theory, electronics device, electrical instrumentation, electrical machines, network analysis, power electronics and drives, power system analysis and control, power system protection, ये सभी टॉपिक हैं इलेक्ट्रिकल ब्रांच के लिए, ठीक है। इसके बाद स्विच गियर एंड प्रोटेक्शन और यू डबल यानी कि यूटिलाइजेशन ऑफ इलेक्ट्रिकल एनर्जी से क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं।
इसके बाद बात कर लेते हैं इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंस्ट्रूमेंटेशन के लिए, तो एनालॉग इलेक्ट्रॉनिक्स टॉपिक हो सकता है, analytical, optical and biomedical instrumentation, control system and process control, digital electronics, basic of circuit and measurement system, transducer, mechanical measurement and industrial instrumentation, signal system and communication, electrical and electronics measurement, ठीक है। केमिकल इंजीनियरिंग वालों के लिए बात कर लेते हैं यहाँ पर, तो एटम्स एंड मॉलिक्यूल्स हो सकते हैं, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री, फोटोकेमिस्ट्री, इसके बाद रिएक्शन डायनेमिक्स और ऑर्गेनिक रिएक्शंस, स्पेक्ट्रोस्कोपिक टेक्निक्स हो सकते हैं, ट्रांजिशन मेटल इस केमिस्ट्री, स्टीरियो केमिस्ट्री से इन सभी टॉपिक से क्वेश्चन आ सकते हैं। तो बेसिक क्वेश्चन ही होंगे, ज़्यादा हार्ड लेवल के क्वेश्चन अप्रेंटिसशिप की वैकेंसी में देखने को नहीं मिलेगा। इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन की बात कर लेते हैं अब। Analog and digital communication, analog circuit, control system, digital circuit, electronic device, electromagnetics, engineer engineering in mathematics, signal and system network, इन सभी टॉपिक से क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। तो ये सभी टॉपिक हैं, इन सभी टॉपिक से आपको क्वेश्चन देखने को मिल सकते हैं। बाकी आपको आपके इस वैकेंसी के लिए तैयारी करने का सबसे अच्छा तरीका है, आप लोग अगर थोड़ा सा भी पढ़े हैं इसके बारे में तो मॉक टेस्ट दीजिए, मॉक टेस्ट में आपको पता चल जाएगा। और प्रीवियस प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन हैं उनको एनालाइज कीजिए, उस टाइप के क्वेश्चन की तैयारी कीजिए। प्रीवियस ईयर के जितने भी क्वेश्चन हैं IOCL अप्रेंटिसशिप के, आ, वो उसका पीडीएफ आपको हमारे TELEGRAM में देखने को मिल जाएगा। 102 दिन में हम TELEGRAM पर अपलोड कर देंगे। बाकी सिलेबस का जो पीडीएफ है, इसी पीडीएफ को आप डाउनलोड कर लीजिए, इसी पीडीएफ से के सिलेबस से आप तैयारी कीजिए, ठीक है। यही आपका सिलेबस है और इसके सिलेबस का पीडीएफ वीडियो को डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। अगर वहाँ से डाउनलोड करने में दिक्कत हो रहा है आपको तो TELEGRAM ज्वाइन कीजिए, वहाँ पर आप डायरेक्ट इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये था IOCL Apprentice 2023 और 2024 के लिए सिलेबस, सिलेबस, एग्जाम पैटर्न और सिलेक्शन प्रोसेस, ठीक है। तो वीडियो में कमेंट करके जरूर बताएं आपको ये वीडियो कैसा लगा। बाकी अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।